विधानसभा चुनाव की करीब आते आते टिकेट के दाविदार भी सक्रिय हो चुके हैं और इसी कड़ी में इंदोर के विधानसभा 5 से भाजपा के टिकेट के दाविदार मुकेश सिंग राजावत भी सक्रिय हो चुके हैं जोकि संस्था देवपत के जरिये विधानसभा 5 के बॉर्डों में स्वास्थ शिवर लगा कर जनता को स्वास्थ लाप देने का काम कर रहे हैं। इसी पर देखिये हमारी हखास रपोर्ट। विधानसभा 5 में टिकेट के दाविदार सक्रिय। मुकेश सिंग राजावत ने पेश की अपनी दाविदारी। संस्था देवपत के जरिये दे रहे स्वास्थ लाप। मौसमी बीमारियों से जनता को रही निज़ाद। इन दौर के विधानसभा 5 में भारतिय जनता युवा मोर्चा के पूर्व अध्यक्ष मुकेश सिंग राजावत सक्रियों हो चुके हैं जो कि अलग-अलग माध्यमों से जनता के बीच पकड़ बनाने में जुटे हुए हैं वहीं बारिश के मौसम में लोगों में फैल रही बीमारियों के चलते विसंस्था देवपत के माध्यम से स्वास्त शिविड लगाने का काम भी कर रहे हैं जहाँ पर अब की बार वाट्रमांग चमालिस में स्वास्त शिविड लगाया गया आयोजन को लेकर मुकेश सिंग राजावत ने कहा कि संस्था देवपत के जरिये प्रयास किया जा रहा है कि जनता को आसानी से स्वास्त लाब पिले संस्था देवपत द्वारा नर सेवा ही नारायन सेवा इस वाक्य को ध्यान में रखते हुए विगद दस वर्षों से लगातार इस तरह के स्वास्त शिविड संस्था द्वारा आयोजुद किये जाते हैं इस मोसम में क्या होता है कि कभी आखों का इंफेक्शन हो रहा है कहीं पेट की बीमारी हो रही है कहीं हेजे की बीमारी हो रही है तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए गरीब बस्तियों में जहांके नागदिक जो है डाक्टरों की मोटी फीस वह नहीं कर पाते हैं तो इस दोरान भाजपाप पारशत रुपेश्ट देवलिया ने बताया कि जनता के स्वास्त का खयाल रखते हुए स्वास्त शिवर आयोजित किया गया था. आपको बता दे कि मुकेश सिंग राजावत का भाजपा के नगर अध्यक्ष के लिए भी नाम चल चुका है. वही संगठन के कई महतपून पदो पर भी वह रह चुके हैं. वही कारकरम के दोरान इंदौर भाजपा पिछड़ा वर्ग मोर्चा के नगर अध्यक्ष, रगु यादव, पूर्व पारशत, निशा रुपेश, देवलिया, उदै सिंग पवार, राकेश, ललावत समित, अन् आरी शामिल हुए. वीरो रिपोर्ट, MP News, इन दौर.